नमस्कार, स्वागत है आपका Sagar Coaching Centre bhagwanpur में। मैं हूं श्रवण कुमार सागर। आज की इस वीडियो में हम आपके लेकर के आए Srinivas Ramanujan talent search test in mathematics 2024 के लिए model question paper. जैसा कि आप देख रहे हैं, वर्ष 2021 में पूछा गया क्वेश्चन है, तो इसे देखकर आप समझ सकते हैं कि किस टाइप के क्वेश्चन इसमें पूछे जाते हैं। तो चलिए आज की वीडियो को शुरू करते हैं। तो ये देखिए लेवल वन है जो क्लास सिक्स से लेकर के एट तक के लिए होता है। तो इस बार थोड़ा सा इसमें चेंज किया गया है। जो 2021 में पेपर हुआ था तो उसमें 30 क्वेश्चन पूछे गए थे, इस बार जो है टोटल 25 क्वेश्चन ही पूछे जाएंगे और हिंदी अंग्रेजी दोनों में क्वेश्चन में दिया रहता है। तो चलिए देखते हैं किस टाइप के सवाल पूछे जाते हैं, इसको ऐसे आप कैसे बना सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे थोड़ा सा इसको बड़ा कर लेते हैं ताकि आपको स्पष्ट दिखाई दे। तो यहाँ आप देख सकते हैं ये पहला क्वेश्चन है। यहाँ पे आपको चार विकल्प भी दिए गए हैं, तो आपको सॉल्व करना है और उसके बाद जो सही विकल्प होगा उसको आपको, चूँकि इसका ऑनलाइन एग्जाम होता है तो आपको मोबाइल में ही इसका आंसर देना होता है। तो चलिए देखते हैं इसको हम कैसे सॉल्व कर सकते हैं। तो यहाँ देखिए, इसमें देखिए चालीस भागा चार है, तो यहाँ पे हम जानते हैं कि पहले क्या होता है, भाग की क्रिया होती है ना, फिर गुना का होता है, फिर प्लस का, फिर माइनस का। तो उसी प्रकार से इसको हम बनाते हैं। तो यहाँ पे चार से अगर चालीस में भाग देंगे तो कितना हो जाएगा दस, और उसके बाद देखिए यहाँ पे ये हो जाएगा तीन दो पाँच, और उसके बाद जो है प्लस यहाँ पे पाँच से अगर तीस में भाग देंगे छः, और छः में फिर तीन से भाग देंगे दो हो जाएगा, है ना। तो अब ये हो जाएगा गुना दस पंचे पचास प्लस दो कितना हो जाएगा टोटल बावन। तो ऑप्शन नंबर सी हमारा इसका सही उत्तर होता। इसी प्रकार से अगला प्रश्न है तीन रूट पाँच प्लस रूट एक सौ पच्चीस अंदर रूट एक सौ पच्चीस और उसके बाद है अंदर रूट अस्सी प्लस छः रूट पाँच। तो इसको कह रहा है ये क्या है, प्राकृतिक संख्या है कि पूर्णांक है कि परिमेय संख्या है या अपरिमेय संख्या है। तो इसको सॉल्व करते हैं तो पता चल पाएगा। चलिए यहाँ पे हो गया तीन रूट पाँच और उसके बाद है एक सौ पच्चीस को हम क्या लिख सकते हैं, पाँच रूट पाँच लिख सकते हैं, है ना। कैसे लिख सकते हैं, देखिए एक सौ पच्चीस का अगर आप गुणनखंड करेंगे तो यहाँ पाँच से लगेगा, है ना, इस प्रकार आएगा इसका। तो पाँच गुना पाँच गुना पाँच, तो यहाँ पे इसका जोड़ा लग रहा है तो ये हो जाएगा एक लेंगे पाँच रूट पाँच, तो इसको पाँच रूट पाँच लिख सकते हैं। तो इस प्रकार से, है ना। तो अब देखिए थोड़ा सा पीछे आ जाते हैं। चलिए तो इस तरह से लिख सकते हैं। अब देखिए आगे, अब यहाँ तक हो गया था। अब इससे आगे देखिए, हाँ तो यहाँ पे अब बट्टे में क्या है, अस्सी को क्या लिख सकते हैं, सोलह पंच अस्सी, तो चार रूट पाँच लिख सकते हैं ना। चार चौके सोलह पंचासी हो जाएगा, इस छः रूट पाँच इधर है।
चलिए अब ये हो गया तीन रूट पाँच प्लस पाँच रूट पाँच, तो ये हो जाएगा पाँच तीन आठ रूट पाँच, अब बटे में हो गया छः चार दस रूट पाँच, ठीक है। रूट पाँच रूट पाँच कट जाएगा तो आठ बटे दस क्या है, एक परिमेय संख्या है, तो ऑप्शन नंबर सी सही है। अगला सवाल देखिए, यदि m तथा n जीरो से नौ तक दो अंक हो तो m तथा n का न्यूनतम मान जिससे कि संख्या बावन एम तीन एन बारह से विभाजित हो जाए, है ना। तो बारह से विभाजित होने का नियम क्या होता है कि जो संख्या तीन और चार दोनों से विभाजित हो जाए तो वह संख्या बारह से विभाजित हो जाती है। तो चलिए ट्राई करते हैं। बावन क्या है, बावन और यहाँ पे m है, तो अगर हम m के जगह जीरो लेते हैं और यहाँ पे उसके बाद है तीन और n के जगह भी जीरो लेके देखते हैं तो ये देखिए चार से ये विभाजित नहीं होगा, क्योंकि चार से विभाज्यता का नियम है कि इकाई और दहाई अंक से बनी संख्याएं यदि चार से विभाजित हो तो वह पूरी संख्या चार से विभाजित होती है। तो यहाँ पे लास्ट में तीस है जो चार से विभाजित नहीं है, तो इसका मतलब ये पूरा संख्या चार से विभाजित नहीं है। अगर ये चार से ही विभाजित नहीं है तो बारह से विभाजित हो ही नहीं सकता, तो पहला ऑप्शन गलत है। फिर दूसरा ऑप्शन ट्राई करेंगे। चलिए बावन और यहाँ पे पहले क्या लेना है, m के जगह जीरो, उसके बाद हमें लेना है तीन और n के जगह लेते हैं टू। चलिए ये तो चार से विभाजित है, है ना, बत्तीस। अब तीन से ये हो जाएगा तो काम बन जाएगा, तो तीन दो पाँच दो सात और सात पाँच बारह। तो देखिए इसका योगफल बारह है जो तीन से विभाजित है, इसका मतलब ये तीन से भी विभाजित है, तो इसीलिए इसका ऑप्शन बी सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। प्रश्न है, एन सबसे बड़ी ऐसी प्राकृतिक संख्या है जिससे एक हज़ार चार सौ, चार हज़ार सात सौ साठ तथा सात हज़ार को भाग देने पर क्रमशः शेष प्राप्त होता है, तो एन के अंकों का योग है। तो इस टाइप के सवाल को आपको कैसे बनाना है, सबसे पहले आप अंतर निकाल लेंगे, जो संख्या दी गई है इन सभी का अंतर निकालेंगे। तो अंतर में क्या करना है आपको, जो बड़ा है उसमें छोटा वाला घटाना है, तो सैंतालीस सौ साठ में से चौदह सौ को घटाएंगे, ठीक है, तो कितना हो जाएगा तैंतीस सौ साठ। अच्छा इसको घटाते हैं, सैंतालीस सौ साठ में से चौदह सौ को घटा लेते हैं, तो ये हो जाएगा आपको तैंतीस सौ साठ, ठीक है, तो एक निकल गया। फिर अब इसका इसका अंतर निकालेंगे, सात हज़ार में से सैंतालीस सौ साठ को हटाएंगे तो ये हो जाएगा बाईस सौ चालीस, और उसके बाद फिर सात हज़ार और चौदह सौ का अंतर निकालेंगे तो ये हो जाएगा छप्पन सौ। तो बाईस सौ चालीस, छप्पन सौ और तैंतीस सौ साठ, तो इन तीनों का जो अंतर जो घटा के आया है उन सब का मौसो निकालना आपको, ठीक है। तो बाईस सौ चालीस और तैंतीस सौ साठ इसका <clears throat> मौसो निकाल लेते हैं, एक मरतबा लग जाएगा।
ये हो गया जीरो दो एक ग्यारह सौ बीस। अब ग्यारह सौ बीस से देंगे बाईस सौ चालीस में, है ना, तो ये दो मरतबा कट जाएगा, तो इसका मतलब इसका मौसा हुआ ग्यारह सौ बीस। फिर ग्यारह सौ बीस से किस में देना है, एक और संख्या था ना छप्पन सौ, तो ग्यारह पचे पचपन, तो ये पाँच मरतबा कट जाएगा पूरा, है ना। तो इसका मौसा कितना निकलेगा ग्यारह सौ बीस, तो एन निकल गया। अब कहता है एन के अंकों का योग, पूछ क्या रहा है अंकों का योग, तो इसको जोड़ दीजिए एक एक दो दो चार, इसके अंकों का योग कितना हो गया चार, यानी ऑप्शन नंबर एक इसका सही है। क्वेश्चन नंबर फाइव लेते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव में पिता की वर्तमान उम्र पुत्र की उम्र की पाँच गुनी है। पिता का जो वर्तमान उम्र है पुत्र की उम्र का पाँच गुना, तो अभी तो हमें पुत्र का भी नहीं पता, तो मान लेते हैं पुत्र का उम्र क्या है एक्स वर्ष है, तो पिता का कितना हो जाएगा तब पाँच गुना है तो पाँच एक्स वर्ष हो जाएगा। तीन वर्ष पहले पिता की उम्र, तो तीन वर्ष पहले तो तीन घटा दीजिए, तो पुत्र का भी उम्र तीन वर्ष घट जाएगा, है ना, हो गया। अब कहता है तीन वर्ष पहले पिता की उम्र पुत्र के उम्र के घन के बराबर थी, यानी जो पिता का उम्र है पाँच एक्स माइनस तीन, तो पुत्र के उम्र जो था तीन वर्ष पहले एक्स माइनस तीन, इसके घन के बराबर थी, पावर में तीन, ठीक है। तो कह रहा है पुत्र की वर्तमान आयु क्या है, तो अब हम इस समीकरण को सॉल्व करेंगे तो आंसर आ जाएगा, है ना। और दूसरा तरीका यह है कि हम ऑप्शन से ट्राई कर लेते हैं, जिस ऑप्शन को x के जगह पे रखने पर दोनों साइड मान बराबर हो जाएगा तो वह सही हो जाएगा। तो ट्राई कीजिए। पहला है पाँच, तो अगर हम यहाँ पाँच रखते हैं तो पाँच पच्चीस में से तीन जाएगा, कितना हो जाएगा, है ना, बाईस। और इधर अगर हम पाँच रखते हैं तो पाँच में से तीन जाएगा, है ना, दो, और दो का घन आठ होगा, तो बराबर नहीं हुआ। छः रख के देखिए, ये छः पंचे तीस में से तीन गया तीस, और इधर अगर हम छः रखते हैं तो ये भी बराबर नहीं होगा। चलिए रख के देखते हैं, यहाँ पर अगर हम छः रख दें तो छः पंचे तीस में से तीन जाएगा सत्ताईस, ठीक है। और यहाँ पे अगर हम छः रख देते हैं तो छः में से तीन गया तीन, तीन का घन हो जाएगा सत्ताईस, तो बराबर हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर बी सही है। अगला प्रश्न लेते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स में देखिए, आयत की परिमिति एवं लंबाई का अनुपात पाँच अनुपात एक है। आयत की परिमिति और देखिए इस तरह से आयत है, इसके चारों ओर की दूरी होता है नहीं होता है परिमिति, और इसके बीच का जो जगह होता है वो होता है क्षेत्रफल। तो यहाँ आयत का क्षेत्रफल दे दिया है दो सौ सोलह, ठीक है। हमें क्या निकालना है, लंबाई। तो इसको हम ऑप्शन इसको हम ऑप्शन से भी बना सकते हैं और सोल्व सोल्व करके बना सकते हैं। तो ऑप्शन से बनाना क्या होता है, ज़्यादा आसान होता है, ठीक है। तो दो सौ सोलह इसका क्षेत्रफल है और क्षेत्रफल का सूत्र क्या होता है, लंबाई गुना चौड़ाई। क्या होता है, लंबाई गुना चौड़ाई। तो लंबाई गुना चौड़ाई है दो सौ सोलह। तो अगर हम पहला ऑप्शन ट्राई करते हैं, मान लेते हैं कि ये अगर इसका चौड़ाई है, ठीक है, या मान लेते हैं ये लंबाई है, तो पहला ऑप्शन लंबाई हमें पूछ रहा है तो इसका मतलब ये सब लंबाई ही दिया हुआ है। तो पहला ऑप्शन अगर हम बारह ले लेते हैं लंबाई पे, ठीक है, यहाँ इस तरह से हम लिखते हैं, लंबाई हो गया बारह, चौड़ाई हमें नहीं पता, इसका क्षेत्रफल है दो सौ सोलह, तो यहाँ हमको बी निकालेंगे तो बी कितना हो जाएगा दो सौ सोलह बटे बारह, तो ये कट जाएगा कितना मरतबा बारह, यहाँ पे बच जाएगा सात बारह आठ एक नौ बारह अट्ठे छियानवे, अठारह मरतबा कट जाएगा। तो इसका मतलब लंबाई हुआ बारह, चौड़ाई हुआ अठारह, ठीक है। अब देखते हैं क्या ये इसको फॉलो करता है, तो यहाँ पे देखिए, तो परिमिति बराबर क्या होता है, टू इंटू लंबाई जोड़ चौड़ाई, है ना। तो टू इंटू बारह प्लस अठारह ये हो जाएगा तीस, तीस दूनी साठ। तो देखिए अगर साठ रहेगा तो लंबाई पाँच एक्स है और पाँच एक्स चौड़ाई हो गया एक्स, तो ये इसको फॉलो कर जाएगा बारह पंचे साठ, तो बारह और अठारह, तो इसका मतलब ऑप्शन नंबर ए सही है। क्वेश्चन नंबर सात में है, यदि एक गोले को चार सदृश तथा समान भागों में काटा जाए तो कुल पृष्ठ का क्षेत्रफल होगा। तो अब ये क्या हो जाएगा, दो गुना हो जाएगा, है ना, ऑप्शन नंबर बीस का सही है। इसी तरह से क्वेश्चन नंबर एट में देखिए, यहाँ पे इसका ऑप्शन नंबर एक सही हो जाएगा। तो चलिए अब बाकी क्वेश्चंस को आप खुद सॉल्व कीजिएगा, हम आपको दिखा देते हैं किस टाइप के क्वेश्चन सब पूछे जाते हैं, इसको आप बनाने का प्रयास कीजिए ताकि आपको पता चलेगा किस टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं और कैसे आपको तैयारी करना है। बहुत सारे स्टूडेंट करते हैं सर किताब में से क्वेश्चन आता है, तो देख लीजिए ये किताब में से है या नहीं है, कुछ अलग टाइप के क्वेश्चन आते हैं, किताब में से नहीं रहता है, है ना। तो ऑप्शन नंबर इसका डी सही है। क्वेश्चन नंबर दस में देखिए, दस का भी ऑप्शन नंबर डी सही है। आप क्वेश्चन देख लीजिए, खुद से इसको बना करके देखिए। क्वेश्चन नंबर ग्यारह में आपका ऑप्शन नंबर, चलिए यहाँ पे देख लीजिए क्वेश्चन नंबर ग्यारह, यहाँ पे आपका क्वेश्चन नंबर एक सही, इसका एक सही था। चलिए इसी तरह से आप क्वेश्चन देख लीजिए किस टाइप क्वेश्चन आते हैं और इसका आप सॉल्व कीजिएगा। तो ये सब देख सकते हैं, इस टाइप के क्वेश्चन सब आपको एग्जाम में आएंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे त्रिकोणमिति से भी सवाल दे दिया गया है जो एट क्लास में कहीं भी नहीं है। तो आपको आगे लेवल का क्वेश्चन सब पूछा जाता है, तो उस तरह से आपको तैयारी करना पड़ेगा, ठीक है। तो चलिए आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं एक और नए वीडियो के साथ। जय हिंद।